राधे राधे मेरी यूट्यूब फैमिली। चलिए आज बनाते हैं बेसन के स्वादिष्ट और एकदम दानेदार लड्डू। बहुत ही आसान है इनको बनाना। एक कढ़ाई रख दी है, इसमें डाल दिया है सौ सवा सौ ग्राम के जितना घर का शुद्ध देसी घी। आप यहाँ पर आधा घी और आधा रिफाइंड का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। घी को थोड़ा सा गर्म हो जाने देते हैं। 500 ग्राम के जितना बारीक वाला बेसन डाल देंगे और इसको भूनना शुरू कर देंगे। मैंने यहाँ पर वही बेसन लिया है जिसकी हम घर में कढ़ी या फिर पकौड़ी वगैरह बनाते हैं। आप चाहे तो यहाँ पर आधा मोटे वाला बेसन और आधा ये फाइन बेसन भी ले सकते हैं, बट मैं तो बारीक वाले बेसन से ही बनाती हूँ। गैस का फ्लेम मीडियम और लो के बीच में कर देना है और इस बेसन को टोटल हमें 12 से 13 मिनट के लिए अच्छे से भून लेना है। तीन चार मिनट हो चुकी है बेसन को भूनते भूनते। यहाँ पर मुझे ये थोड़ा सा सूखा सूखा लग रहा था और इसमें लम्स भी बनते जा रहे थे। अगर आप चाहे तो यहाँ पर एक दो चम्मच के जितना घी भी डाल सकते हैं, नहीं तो लम्स को ऐसे ही मैश करते चले जाए और बेसन को भूनते चले जाए। दो चम्मच घी डालने के बाद बेसन का टेक्सचर एकदम से पतला पतला सा हो जाता है। तो बेसन को भूनते भूनते करीब मुझे 12 से 13 मिनट हो चुके हैं। मैंने यहाँ पर गैस को ऑफ कर दिया है और ऑफ करने के बाद भी करीब इसको एक से डेढ़ मिनट के लिए चला लिया था। उसके बाद यहाँ पर दो पिंच के जितना मैंने खाने वाला जो लड्डू का कलर आता है ना, पीले वाला, वो यहाँ पे डाल दिया है। इस कलर को डालने से लड्डू में बहुत ही अच्छा कलर आता है, मार्केट के जैसा एकदम। और अच्छे से इसको मिक्स कर देते हैं, थोड़ा सा चला देते हैं अच्छे से इसको, ताकि जो हमने यहाँ पर ये कलर डाला है ना, हमारे बेसन में अच्छे से मिल जाए मतलब कि। तो देखिए यहाँ पर कितना अच्छा सा इसका कलर आ रहा है। तो चलिए क्या करते हैं, इस बेसन को एक बर्तन में हम खाली कर देते हैं। ये लोहे की कढ़ाई है, अगर इसी में मैंने बेसन को छोड़ दिया तो बेसन का यानी कि लड्डू का रंग सांवला पड़ सकता है और मैं नहीं चाहती हूँ मेरे besan ke laddoo के साथ कोई भी खुराफाती हो। तो मैंने इसको एक कांच की बाउल में ट्रांसफ़र कर दिया है और अभी ना ये काफ़ी गर्म है। इसको करीब हमें पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देना है ताकि ये हल्का सा ठंडा हो सके और इसको हम कवर कर देते हैं। तो बीच में आप अपने घर का कुछ भी काम कर सकते हो। मैंने शाम की रोटियां बना ली थी जब तक ये ठंडा हुआ।
तो इसको छोड़े करीब पंद्रह मिनट हो चुके हैं और इसका जो टेम्परेचर है हल्का सा ठंडा हो चुका है। देखिए मैं इसको बहुत ही आसानी से छू पा रही हूँ। कहने का मतलब ये है, ये जो बेसन है ना, बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करना है हमें और बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं रखना है। और इसमें हमें बूरा डाल देना है, बूरा जिसको तगर भी बोला जाता है, ठीक है। तो इसको हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो पहले हम स्पैचुला से ही इसको मिक्स कर देंगे, बट यहाँ पे हमें हाथों का ही इस्तेमाल करना है, इससे ये अच्छे से मिक्स नहीं होता है। तो जो भी बेसन बूरा वगैरह इस चमचे पे चिपक गया था उसको हम उतार देते हैं। काम करते करते मेरा स्पैचुला बीच में से टूट चुका है और ये नॉन स्टिक सिलिकॉन का स्पैचुला है।
हाथों से इसको हमें रगड़ देनी है कुछ इस तरीके से, ताकि ये लड्डू बनाने वाली कंसिस्टेंसी में आ जाए। तो जब भी मैं बेसन के लड्डू बनाती हूँ, किसी भी चीज़ के लड्डू बनाती हूँ और वो बंधने में थोड़ा सा दिक्कत करते हैं, तो मैं क्या करती हूँ, जो मिश्रण होता है ना उसको उठाती रहती हूँ और इस तरीके से हथेली पे रगड़ देती हूँ। ऐसा करने से क्या होता है, एक तो हमारे लड्डू में बहुत ही अच्छा दाना बनता है और जो हमने घी वगैरह डाला है ना ये भी अच्छे से मतलब निखर जाता है एक तरीके से लड्डू में। लड्डू का टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आता है। ऐसा नहीं होता है जैसे हम लड्डू खाते हैं ना तो कहीं को बूरा सा आ रहा है, कहीं को बेसन सा आ रहा है, ऐसा नहीं आता है, टेस्ट बढ़ जाता है। तो करीब छः से सात मिनट का मुझे टाइम लगता है, थोड़ी सी मेहनत तो लगती है, बट लड्डू का जो टेक्सचर और टेस्ट है ना बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। ये बंधने मतलब लड्डू बांधने वाली कंसिस्टेंसी में आ चुका था और इसके मैंने लड्डू बांधने शुरू कर दिए हैं। तो देखिए इसके जो लड्डू है ना बहुत ही आसानी से बंध रहे हैं। हमने इन लड्डू को बारीक वाले बेसन से बनाया है, ना मैंने यहाँ पे सूजी का इस्तेमाल किया है, ना ही मैंने यहाँ पर मोटे वाले बेसन का इस्तेमाल किया है। तो जैसे होली आ रही है ना फ्रेंड्स, आप इन लड्डू को पहले से ही बना के किसी भी बर्तन में, कांच के कंटेनर में बिना फ्रिज के स्टोर कर सकते हो। और होली के दिन जब भी आपके घर में गेस्ट आए या फिर आपको ज़रूरत पड़े, आप इनको सर्व कर सकते हो। राधे राधे दोस्तों, मिलती हूँ एक और अच्छी रेसिपी।